Hello friends, welcome to new student lecture video from Medical Lab Tech Subhra. और आप लोगों को पता है मेडिकल laboratory technicians के vacancy जो है वो हर जगह आ चुका है और उसके बाद बहुत सारे जगह पे एग्जामिनेशंस भी हो चुके हैं। और आप लोगों को जैसे ही पता है last video lecture live class में आके मैं आप लोगों को ये बताई थी ESIC का स्कीम का जो एग्जाम हुआ था इन ओडिशा, उसके क्वेश्चन पेपर्स कैसे थे और उसके आंसर्स क्या क्या, उसका जो आंसर की अपलोड किया गया है, ऑफिशियल आंसर की जो अपलोड किया गया है, वो सब कुछ सारा अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगी, आप लोग पहले जाके उसको चेक कर लीजिए। एंड उसके बाद सभी बच्चे जो है Medical Laboratory technician vacancies के लिए आप लोग वेट कर रहे हैं, because आप लोग अभी प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर ऑलरेडी प्रिपरेशन कर चुके हैं, एक दो एग्जामिनेशन भी दे चुके हैं, जैसे कि ESI examination आप लोगों ने दे चुके हैं इन Odisha, as well as वो सफरंग हॉस्पिटल जो न्यू दिल्ली में हुआ था वो वाले एग्जामिनेशन भी दे चुके हैं आप लोग। और आप लोग थोड़े बहुत जो फ्रेशर हैं, आप लोगों को क्वेश्चन के बारे में कोई आइडिया था नहीं, तो आगे किस हिसाब से क्वेश्चन आएगा, आप लोग एक ही दो ही एग्जामिनेशन के क्वेश्चन पेपर देखें, बाकी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स भी बहुत होंगे, आप लोगों ने प्रैक्टिस किया होगा, अगर नहीं भी किया है तो भी जितने सारे प्रॉब्लम्स आप लोगों के हैं उसका हल जो है मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ, लेकिन बताऊंगी मैं लास्ट में। तो मेरे पीछे कुछ क्वेश्चंस दिख रहे हैं, ठीक है, जब तक मैं कुछ बोल रही होती हूँ आप लोग उससे पहले क्वेश्चन देख लिए हो, I know that. And अब मैं आप लोगों को बता दूं, this is my handwriting, yes I have written this question. तो आप लोग पूछो कि आपने ये क्वेश्चन क्यों लिखा है, अगर लिखा भी हम लोगों को बता क्यों रहे, ऐसे तो बहुत सारे क्वेश्चन है। तो यहीं पे मैं एक चीज आप लोगों को बता दूं, मैं as a senior, as a OSSSC qualified, Odisha staff subordinate staff selection commission ने जो एग्जाम किया था 2022 में, उसमें मैंने क्वालिफाई किया है। एंड एज ए सीनियर मैं आप लोगों को बता सकती हूँ कि मैंने, क्योंकि जैसे कि उड़ीसा में फर्स्ट टाइम एग्जामिनेशन होने वाला था laboratory technicians के लिए, तो हम लोगों को नहीं पता था कि कैसे किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, तो इसीलिए मैंने क्या किया था ना, सारे स्टेट बोर्ड के क्वेश्चन, सेंट्रल बोर्ड के क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चन जो है प्रैक्टिस किए थे। तो उसके बाद मैंने जो है पूरा एकदम अपना जो है एग्जाम दिया और उसमें मैं क्रैक भी करके, एंड उसके बाद अभी जो मैं आप लोगों के लिए जो कोचिंग चल रहा है, मेरा पेड बैच है मेरा, यहीं पे मैं आप लोगों के लिए लाइव क्लास करती हूँ, आप लोग आते भी और अच्छा सा रिस्पॉन्स रहता है। एंड आप लोगों ने, जैसे कि मैं बता दूं, यहीं पे कुछ students from Tamil Nadu, from Kolkata, as well as from Kerala, as well as from UP, आप लोगों ने मुझे मैसेज किया है you need mock test. So what are mock test? Actually मैं बता दूं आप लोगों को, मॉक टेस्ट जो होता है वो क्या होता है, जनरली आप लोग जैसे एग्जामिनेशन में फील करते हो उसी हिसाब से आप लोगों को फील करना होता है। तो आप लोग कैसे करोगे, सपोज 50 क्वेश्चन है, आप लोगों को 50 मिनट्स टाइम मिलता है, तो उसी हिसाब से उसमें माइनस मार्किंग भी रहता है। आप लोग क्या करते हो, पूरा एकदम जैसे कि एग्जामिनेशन में टाइमिंग चलता रहता है उसी हिसाब से आप लोगों का एग्जाम टाइमिंग चलता रहेगा, 1 घंटा या फिर 1.5 घंटा, जैसा भी जितना भी टाइम रहेगा, जितना क्वेश्चन रहेगा तो जिस हिसाब से क्वेश्चन पेपर रहता है उसी हिसाब से आप लोगों को टाइमिंग मिलता है, उसी हिसाब से आप लोग आंसर टिक करके चलते हो। तो फिर पता चलता है कि आप लोगों ने एग्जामिनेशन में जो वाला फीलिंग, जो नर्वस फीलिंग या फिर जो भी जैसा फीलिंग कर रहे थे, तो उसी टाइप का फीलिंग के साथ आप लोग एक एग्जाम देते हो। उसी टाइप के एग्जाम अगर आप लोग पहले बार बार देते रहोगे तो एग्जामिनेशन में वो जो नर्वसनेस आता है या फिर जो टाइमिंग आता है कि हाँ मतलब इतना सारा क्वेश्चन, ये टाइम मैनेजमेंट कैसे होगा, ये कैसे करेंगे, वो कैसे करेंगे, या फिर आप लोगों को चाहिए क्वेश्चंस, कैसे क्वेश्चंस, कंटेंट आप लोगों के सामने भरा पड़ा है, यस और नो। जितने सारे सैंपल पेपर्स, कितने सारे बुक्स, इंटरनेट, गूगल से, यूट्यूब से, बहुत सारे सैंपल पेपर आप लोगों के सामने क्वेश्चन का डिफिकल्टी, डेफिशिएंसी नहीं है, I can tell you that. But बच्चे जो है हैरान है, क्यों इतने सारे कंटेंट उन लोगों के पास है, उनको पता ही नहीं है क्या पढ़ाई किया जाए, यस और नो। तो इसीलिए वो लोग क्या करते हैं, मतलब एक दो क्वेश्चन आए, अभी मेरे स्टूडेंट जो है मेरे को फोन किए थे, उनसे बात हुआ था मेरा, तो ये एक्चुअली मैं ओरिजिनल प्रॉब्लम मैं बता रही हूँ स्टूडेंट्स का क्या हो रहा है। वो लोग पढ़ते हैं कोई भी सैम्पल पेपर से, 4 क्वेश्चन हुआ, 5 क्वेश्चन हुआ, 6 क्वेश्चन हुआ, 7th 8th question उनको नहीं आ रहा, फिर उन लोगों का डिमोटिवेशन आ रहा है कि अच्छा ये तो नहीं हो रहा, चलो रहने देते हैं, खाना खा लेते हैं, गाना सुन लेते हैं, WhatsApp चला लेते हैं, नेक्स्ट डे कर लेंगे, नेक्स्ट डे कर लेंगे, next day, next next day, procrastination वो लोग करते रहते हैं। तो उसी तरह वो क्या होता है ना, एक सैंपल पेपर कंप्लीट करेंगे क्या ऐसा मतलब कंटेंट तो बहुत ज्यादा है, नॉलेज तो हर जगह है, तो वो कितना क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, तो फिर उनका एक मोटिव, एक फोकस, एक चीज नहीं रहता। आप लोगों के बड़े बड़े मतलब ऑफिसर्स के मतलब एंट्रेंस के जो इंस्पिरेशनल अगर चीजें सुनोगे तो आप लोगों को पता चलेगा बहुत सारी चीजों से आप लोगों को कुछ नहीं मिलने वाला है। एक चीज करो, पूरा एकदम फोकस से करो, एक सैंपल पर कर रहे हो उसको पहले कंप्लीट करो ना, स्टार्टिंग से एंडिंग तक उसके सारे वर्ड्स के मीनिंग अगर आप लोगों को पता चल गया, then you will crack an exam. Just simply do one thing, just clear, just complete one sample paper at least, मैं बता रही हूँ आप लोगों को। और उसमें ऐसा नहीं कि मतलब जितना सारा क्वेश्चन था आंसर मैंने रट्टा मार लिया, ऐसा वाला चीज नहीं है। जितने सारे MCQs हैं, जिसका जितना ऑप्शन है उसके बारे में अगर उसका मीनिंग अगर आप लोगों को पता हो ना, then you can answer every question, ठीक। तो इसीलिए मैंने क्या किया है आप लोगों के लिए, ये जो हैंड रिटन देख रहे हो आप लोग स्टार्टिंग से, तो ये क्वेश्चन मैंने बनाया है खुद। कुछ मैंने बुक्स, मैं ऐसा नहीं बोलूँ कि थ्योरी बुक देख के मैंने क्वेश्चन बनाए हैं, नहीं, स्मार्टली हम लोगों को काम करना है, किस हिसाब से एग्जामिनेशन में क्या रिक्वायरमेंट है, कैसा क्वेश्चन पूछ रहा है, उसी हिसाब से हम लोगों को उसी टाइप से स्मार्टली पढ़ाई करना है, किस हिसाब से क्वेश्चन आ रहा है उसी हिसाब से will practice the question. तो उसको सामने रखते हुए जितने सारे एग्जामिनेशंस के क्वेश्चन पेपर मेरे पास थे, एज वेल एज जितने सारे सैम्पल पेपर्स मेरे पास थे, question from internet, question from Google, question from YouTube, मैंने सारा सब कुछ लेके मैंने 10 mock test questions, each mock test carries 50 marks, 50 से भी ज्यादा होंगे एक दो सैम्पल पेपर में I guess, ठीक है।
तो मैंने बनाया है। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स आप लोगों को सामने दिख रहा है जो आज जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो। सो the first question जैसे कि आप लोगों को दिख रहा है ऐसे कि rice water stools are a feature of what? Typhoid, paratyphoid, dysentery, cholera. तो ये राइस वाटर स्टूल आप लोगों को कहाँ पे, मतलब ये किसका फीचर होता है? टाइफॉइड का। टाइफॉइड आप लोग जानते हो, this is caused by your Salmonella typhi, everyone knows that, yes yes और no? Salmonella typhoid as well as paratyphoid is caused by your Salmonella typhi and Salmonella paratyphi. Salmonella typhi and Salmonella paratyphi causes your thyroid as well as typhoid as well as your paratyphoid. Next है dysentery and fourth है is your cholera. And all of you know that cholera is caused by your Vibrio cholerae. All of you knows that, yes or no? तो Vibrio cholerae जो होता है ये cause करता है cholera and this is the feature of rice water stool and the correct answer is option number D. तो आप लोगों को लग रहा होगा ये हैंड रिटन है, आप लोगों को पढ़ने में समझ में आ गया है नहीं, हैंड राइटिंग समझ में। बता दूं मैं एक फ्रेंड के हेल्प से मैंने क्या किया है, इसको टाइपिंग कर दिया है। तो मतलब जो जैसा नॉर्मली आप लोगों को क्वेश्चन पेपर मिलेगा उसी हिसाब से क्वेश्चन जो है अपलोडेड है मेरे बैच पे। इसका जो है प्राइस मैं बता दूं आप लोगों को, प्राइस है 199 रुपीज ओनली। आप लोगों को बहुत सारे बुक्स आप लोगों ने मतलब खरीद लिया होगा, ये कर लिया होगा, बट अगर आप लोग मेरे को ट्रस्ट इसलिए करोगे because as all of you know I am your senior, तो इसीलिए you can trust me, ठीक है। So these are some of the important, most important questions जो कि मैंने कलेक्ट किए हैं, ठीक है, उसी हिसाब से मैंने बनाया है क्वेश्चन पेपर, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो। ये भी सेकंड क्वेश्चन देख रहे हो आप लोग बायोकेमिस्ट्री से है, glucose on reduction forms dulcitol, mannitol, sorbitol, mannitol and sorbitol. तो चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। Let me see इसका आंसर कितने बच्चे जो है वो दे पाते हैं। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मैनिटॉल एंड सॉर्बिटॉल बोथ हो जाएगा इसका आंसर। इसका आंसर भी डी हो गया। नेक्स्ट है following one example of pentose sugar. Pentose sugar यानी जिस जो शुगर में उसमें 5 रहते हैं, ठीक है, ग्लूकोज, एरिथ्रोज, राइबोज, डाईहाइड्रोक्सी एसीटोन। तो चार ऑप्शंस आप लोगों को मिल चुके हैं और आप लोगों को बताना है पेंटोज शुगर कौन सा होता है। स्ट्रक्चर आप लोगों ने देख लिया है, है ना, स्ट्रक्चर आप लोगों ने देख लिया है। तो अभी भी मुझे बता दो कि इसका आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, एंड इसका आंसर ऑफ कोर्स हो जाएगा that is your ribose. Ribose is the example of pentose sugar. तो नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो, specimen processing in histopathology includes. आप लोगों का जो हिस्टोपैथोलॉजी से पैथोलॉजी से ये वाला क्वेश्चन है, आप लोग अगर स्पेसिमेन को प्रोसेसिंग कर रहे हो, है ना, अगर स्पेसिमेन को प्रोसेसिंग कर रहे हो that includes what? Fixation, embedding, staining और ऑल ऑफ the above. मैं एक चीज जो है हमेशा बोलती हूँ और आज भी बोल रही हूँ, कहीं पे भी अगर आप लोगों को ऑल ऑफ the above या फिर बोथ ऑफ the above दिया है, हमेशा 100% वो करेक्ट नहीं होता, लेकिन 70% केसेस में वो ठीक होता है। अगर आप लोग MCQ में आप लोगों को एक जो है आप लोग जानते हैं सही है, दूसरा जो है आप लोगों को लग रहा है 50% सही है, तीसरे के बारे में आप लोग जानते नहीं हो, then you can answer option number D, that is all of the above. And इस क्वेश्चन का आंसर तो सभी बच्चे जानते हैं, बहुत ही इजी सा सवाल है। हिस्टोपैथोलॉजी में स्पेसिमेन प्रोसेसिंग के थ्रू आप लोग क्या करते हो, एम्बेडिंग भी करते हो, स्टेनिंग भी करते हो, सब कुछ करते हो। So the correct answer is your D. किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, यस और नो। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है that is your factors affecting the fixation process are. अगर आप लोगों का फिक्सेशन हो रहा है, फिक्सेशन जनरली आप लोग करते हो 37 से 41% के बीच में जो फॉर्मल्डिहाइड होता है, फॉर्मल्डिहाइड होता है 10% फॉर्मेलिन लेते हो आप लोग इसका, यस और नो। फिक्सेशन प्रोसेस का कौन सा फैक्टर अफेक्ट कर सकता है, ऐसा कौन सा चीज है, ऐसा कौन सा factor which can affect the fixation process, that is और बफर हो कर सकता है, पीएच कर सकता है, टेम्परेचर कर सकता है, या फिर ड्यूरेशन कर सकता है, या फिर ऑल ऑफ the above हो जाएगा इस क्वेश्चन का answer. Buffer, pH, temperature, duration और ऑल ऑफ the above. जब आप लोगों को क्या दिया गया है, क्या दिया गया है, जब आप लोगों को ऑल ऑफ the above दिया गया है, then आप लोग क्या कर सकते हो, इसमें थोड़ा सा फोकस कर सकते हो, इसको थोड़ा सा ध्यान दे सकते हो। So the correct answer is your none other than all of the above. अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, arrangement of cocci in clusters is known as, तो ये है आप लोगों का बैक्टीरियोलॉजी से, microbiology से ये वाला क्वेश्चन है, सभी बच्चे जानते हैं, यस और नो। कोकाई जो होता है, ये जो बैक्टीरिया होता है that is divided into your cocci and bacilli, सभी बच्चे जानते हैं। Cocci is your spherical in structure and bacilli are your rod shaped structures. And पूछा गया है ऐसा कौन सा कोकाई है जो कि क्लस्टर्स में रहते हैं, and all of you knows that grapes जो होते हैं they lives in clusters. तो क्लस्टर्स कैसा शेप है आप लोग दिमाग में इमेजिन कर सकते हो, क्लस्टर्स। तो कोकाई इन क्लस्टर्स कौन सा होते हैं, ऑफ कोर्स स्टेफाइलोकोकाई। इसमें क्या है, क्या सोचने की बात कुछ है ही नहीं, इसमें सोचने की बात कुछ है ही नहीं, because staphylococcus are coccus are cocci, they live in clusters, आप लोगों को माइक्रोस्कोपी में मिल जाएगा, and they are your gram positive bacteria. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है stain used for the detection of Corynebacterium diphtheriae. जब आप लोग कॉरिनोबैक्टीरियम डिप्थेरी जो कॉज करता है आप लोगों का डिप्थेरिया, क्या कॉज करता है, डिप्थेरिया कॉज करता है, उसको आप लोग डिटेक्ट करने के लिए कौन सा स्टेन यूज करते हो? चलिए जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, नहीं तो अगर आप लोगों को ऐसे ही क्वेश्चन चाहिए बताती हूँ, WhatsApp नंबर यहीं पे दिया गया है, आप लोग मुझे बिल्कुल WhatsApp कर सकते हैं। और एक बैच मैंने बनाया है जिस बैच में सिर्फ mock test ही क्वेश्चन जो है एग्जामिनेशन होगा, उसका प्राइस है ओनली 199 रुपीज। ओनली कितना है, 199 रुपीज है। ठीक है, 199 रुपीज है। आप लोग इतना पे करोगे आप लोगों को मिलेगा 10 mock test. आप लोगों को पूरा पूरा 10 mock test मिलने वाला है उसमें, और आप लोग पूरा जैसे एग्जामिनेशन जैसा फील करके वो वाला पूरा एग्जाम दोगे उस बैच में। अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हो अभी अभी ये WhatsApp number पे मैसेज कर दो। प्राइस पहले से बता देती हूँ, ठीक है, 199 रुपीज है। और कुछ एक्सप्लेनेशन अगर चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। बिल्कुल मैं आप लोगों को बोलूंगी ऐसे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कीजिए। अगर आपके पास बहुत सारे सैम्पल पेपर्स नहीं भी है, कंटेंट की कमी कहीं पे नहीं है, लेकिन you have to work smartly. पहले हार्ड वर्क करते थे, अभी स्मार्ट वर्क करना है। तो कैसे smartly you can answer all the questions, that is first of all clarify your text books, ठीक है। टेक्स्ट बुक को पहले पढ़ लो, उसके बाद MCQ practice कर लो। MCQ की कमी नहीं है जैसा मैं बोल रही हूँ। और ऐसे ही क्वेश्चंस अगर आप लोगों को चाहिए तो बिल्कुल मेरे को WhatsApp number पे मैसेज कर सकते हैं। 199 रुपीज है। नेक्स्ट क्लास में आप लोगों के लिए बहुत सारे MCQ लेके आऊंगी। चलिए तब तक मिलते हैं, फिर मिलते हैं in the next video lecture.